open PixArt app, select plus and select your photo select effect हमें यहाँ पर बहुत सारे options मिल जाएंगे एफेक्ट के लिए तो हम जाएंगे थर्ड ओप्षिन पर, जो है blur हम उसमें second option choose करेंगे और उसमें हम opacity कम स्यादा कर सकते हैं तो आप अपने हिसाब से जैसे भी चाहिए वैसी कर सकते हैं और फिर कर देना है apply अब हम जाएंगे add photos पे और हम same photos again choose करेंगे हमारी वही photo अब आजाएगी screen पे तो हम जाएंगे cut out पे और फिर हम select करेंगे person तो person अपने आप select हो जाएगा हमें स्यदा मेहनत नहीं करने पड़ेगी बर थोड़ी थोड़ी एचीस में हमें थोड़ी मेहनत करने पड़ेगी तो हम zoom करके उसे restore कर लेंगे एक बार अच्छे से सारा recover करने के बाद हम जाएंगे save पर तो वो हमारा sticker बने के ready हो जाएगा फिर उसी स्टिकर को हम same photo पर accept location पर हम set करेंगे और फिर जाएंगे apply पर फिर हम जाएंगे fx पर और वहां से हम कोई भी effect चोज़ कर सकते हैं जो भी आप अपने photo पर चोज़ करना चाहें वह पर सकते हैं आप जो भी available है वो try करके दीखें और कौन सी सबसे ज़़ा अच्छी लग रही है वह आप से लिक कर ली और फिर apply करेंगे फिर हम जाएंगे next पर फिर आजाएदा save और फिर अगें save एफिर add and save and we are done झाल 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 झाल